Hello friends, welcome back to our channel. So आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Edelweiss के बारे में। Edelweiss Financial Services हमारे एक व्यूअर ने पूछा है और उसमें ये भी देखा है कि अब इसमें नेक्स्ट पड़ाव क्या होगा, स्टॉप लॉस क्या होंगे और टारगेट्स क्या होंगे। तो ये हमारे एक बहुत ही रेगुलर व्यूअर हैं और मिस्टर प्रदीप काबरा, और वो इस तरह के आइडियाज़ हमें सुझाते भी रहते हैं और I think काफ़ी अच्छी ये स्टॉक्स स्टॉक पिकिंग भी करते हैं, तो उसके लिए बिल्कुल बधाई के पात्र हैं मिस्टर काबरा। और उन्हीं के आइडियाज़ हम भी शेयर करते हैं। अगर हमें कोई भी स्टॉक अच्छा लगता है, इनफैक्ट काफ़ी सारे वो बताते हैं, इनफैक्ट सारे तो कवर नहीं कर पाते, बट कुछ कुछ स्टॉक्स हमें जो जहाँ पर अच्छे लगते हैं वो हम बिल्कुल पिक करने की कोशिश करते हैं। तो ये भी वीडियो ऑन डिमांड होने वाली है और इसमें Edelweiss Financial Services में हम बिल्कुल डिटेल में बात करने वाले हैं कि कौन कौन से वो लेवल्स हैं, टारगेट्स हैं, स्टॉप लॉसेज हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें जो बड़ा टारगेट है वो क्या होगा, तो वो सारी चर्चा हम डिटेल में करेंगे। बट इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्विकली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और इस तरह के हमने आइडियाज़ हमने हर वीडियो में दिए हैं। इनफैक्ट हमने लास्ट वीडियो में ही आपको स्ट्राइड्स फार्मा के बारे में बात बात की थी और स्ट्राइड्स फार्मा आप देखिए आज थर्टीन हंड्रेड ट्वेंटी वाला जो लेवल हमने इंपॉर्टेंट लेवल बताया था, आज फोर्टीन हंड्रेड को भी टच करके आया है। तो फोर्टीन हंड्रेड के ऊपर अगर चलना शुरू होगा तो इसमें तेज़ रैली आएगी और बहुत ही अच्छे टारगेट्स निकल के आएंगे। और इसी के तर्ज पर हमने ल्यूपिन आपको आपको बहुत पहले बताया था, पॉलिसी बाज़ार में भी थोड़ा सा रिट्रेसमेंट हुआ है, बीएसई में भी थोड़ा सा रिट्रेसमेंट होकर अब वापस से फोर थाउजेंड के आसपास आ गया है। तो ऐसे सारे ही स्टॉक्स हमने इसी चैनल पर बात की है और अगर आप मेरे से मेरे चैनल से जुड़े रहेंगे तो इस तरह के आइडियाज़ आपको हर रोज़ देखने को मिलते रहेंगे। आज बात कर लेते हैं Edelweiss Financial Services में। Edelweiss Financial Services में एक छोटा सा एक राउंडिंग बॉटम बना था। ये जो राउंडिंग बॉटम था, डेली का चार्ट है, ध्यान रखिएगा। और इस राउंडिंग बॉटम का टारगेट क्या था? इस राउंडिंग बॉटम का टारगेट था ऑलमोस्ट सत्रह रुपये। एक सौ पच्चीस के ऊपर अगर सत्रह रुपये लगाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा हंड्रेड फोर्टी टू का टारगेट, वन फोर्टी टू का टारगेट देखने को मिलेगा। और आप देख सकते हैं इसका जो हाई गया है, ये हाई गया है almost one forty three rupees thirty पैसा। तो पहला जो टारगेट था वो तो मुकम्मल हो चुका है, because ये छोटा सा एक राउंडिंग बॉटम था, डेली का चार्ट है, डेली के चार्ट पर छोटा राउंडिंग बॉटम, उसका टारगेट जो था वो टारगेट मुकम्मल हो गया यहाँ पे वन फोर्टी टू, वन फोर्टी थ्री के आसपास। अब इसमें अगर बड़े टारगेट के लिए अगर आप ने गन करना है तो वन फोर्टी थ्री से अभी रिट्रेसमेंट शुरू हो गया है। और अब अगर ये मान लीजिए किसी भी बुरे दिन पर वन ट्वेंटी फाइव थर्टी के नज़दीक मिल जाता है तो इसमें फ्रेश पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं with a strict stop loss of one twenty. One twenty क्यों? वन ट्वेंटी इसका ट्वेंटी डे में है, तो वन ट्वेंटी फाइव जो ये लेवल है, ये जो Breakout का लेवल है, एक लेवल हम बात करेंगे अभी वो कौन से लेवल कितना पुराना ये Breakout हुआ है, बट 125 का जो लेवल है अगर वो तोड़ देता है तो 120 एक लास्ट सपोर्ट की तरह काम करेगा। 120 भी तोड़ देता है तो फिर आपको इसमें एक सौ दो रुपये, एक सौ तीन रुपये तक की भी चाल देखने को मिल सकती है। तो इसलिए 120 का स्टॉप लॉस एक कायदे का स्टॉप लॉस होगा और उसके बाद जो टारगेट्स निकल के आएंगे वो काफ़ी बड़े निकल के आएंगे। तो स्टॉप लॉस सबसे इंपॉर्टेंट है आजकल के मार्केट में, बिकॉज जिस तरह का मार्केट चल रहा है उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टॉप लॉस ही होने वाला है। और इसमें टारगेट्स तो बिल्कुल बड़े निकल के आएंगे ही, क्योंकि अगर आप मान लीजिए एक वन ट्वेंटी फाइव थर्टी के आसपास अगर पोजीशन बनाते हैं तो पहला टारगेट तो वन फोर्टी थ्री होगा, जो कि इसका इमीडिएट हाई है, वो इसको क्रॉस करेगा, उसके बाद से बड़े टारगेट्स निकल के आएंगे। बट 143 का पहला टारगेट और uh, बाकी टारगेट्स हम थोड़ी देर में चर्चा करने वाले हैं। अगर आप आरएसआई भी देखते हैं डेली के चार्ट पर तो आरएसआई भी 71 हो चुका है, जो कि आपको देखने को मिल रहा था 75 76 तक पहुंच चुका था, बट अब जाके ये 71 के आसपास पहुंच चुका है। तो डेली के चार्ट पर आरएसआई भी अच्छा लग रहा है। अ, पहला टारगेट भी मुकम्मल हुआ है, तो ऑब्वियसली प्रॉफिट बुकिंग आ रही है इसमें। तो प्रॉफिट बुकिंग कहाँ तक आ सकती है, 125 130 तक अगर प्रॉफिट बुकिंग आती है तो इसमें फ्रेश पोजीशन बनाएंगे और फ्रेश पोजीशन बनाने के बाद इसमें बिल्कुल बने रहेंगे 120 के स्टॉप लॉस के साथ। तो ये हो जाता है डेली का चार्ट। एक बार इसको वीकली के चार्ट पर भी देख लेते हैं, वीकली के चार्ट पर कैसा प्लेस है। तो वीकली के चार्ट पर भी आप देखेंगे तो हर वीक में एक ज़बरदस्त कैंडल्स बन रही हैं इसमें, और बैक टू बैक कौन सा वीक है ये, ऑलमोस्ट एट्थ वीक से ये लगातार ग्रीन कैंडल में क्लोज दे रहा है, जो कि एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। बट इसी के साथ साथ और एक चीज़ क्या होती है कि अगर आपके इस इतना बैक टू बैक ये आपको इस तरह से पॉजिटिव रिटर्न दे रहा है तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको आरएसआई में ओवरबॉट सिचुएशन भी दिखा देगा। तो अभी अगर आप वीकली के चार्ट पर देखते हैं तो ओवरबॉट सिचुएशन में 84 का आरएसआई है, थोड़ा कूल डाउन हो रहा है। अगर ये कूल डाउन होके और 125 के नज़दीक मिल जाता है तो बहुत ही बढ़िया एक लेवल आपको देखने को मिलेगा और उस लेवल के साथ आप बिल्कुल इसमें फ्रेश पोजीशन बनाने के बारे में भी सोच सकते हैं। इसको वीकली का चार्ट है, ध्यान रखिएगा। वीकली के चार्ट में अब जो 20 वीक एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है वो भी बहुत दूर रह गई है, 95 के आसपास का ये 20 वीक एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, तो वो बहुत ही ज़्यादा दूर रह गई है। तो ऑब्वियसली अब इसको थोड़ा सा कूल डाउन होना लाजमी है Edelweiss Financial Services को। मैं आपको हर बार इसी तरह से बताता हूँ, मैंने आपको याद होगा TBZ में भी बताया था कि इस तरह का ओवरबॉट सिचुएशन बहुत समय तक रह नहीं सकता और ये बिल्कुल नीचे आएगा। और देखिए कहाँ तक नीचे आया है TBZ। और अगर आप मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं तो आपको इस तरह से एकदम कॉशन भी मिलता है। और मैं क्लियर शब्दों में ये भी बताता हूँ कि अभी प्रॉफिट बुक कर लीजिए, अगर आपका शॉर्टर टर्म होराइजन है या फिर लॉन्गर टर्म होराइजन है तो उसमें क्या करें। तो इस तरह से Edelweiss Financial Services में भी थोड़ा सा वेट कर लीजिए, थोड़ा सा स्टीम है निकल जाने दीजिए, हंड्रेड ट्वेंटी फाइव थर्टी के आसपास आएगा तो आपको अच्छे मौके देगा 120 के स्टॉप लॉस के साथ। रिस्क रिवॉर्ड भी फेवरेबल हो जाएगा तो वो आपके लिए अच्छी चीज़ होगी। तो वीकली का चार्ट है, ध्यान रखिएगा। और इसमें 84 का जो आरएसआई है वो क्लियरली इंडिकेट कर रहा है ओवरबॉट। डिस्क्लेमर की तरह ध्यान रखिएगा, इसमें मेरी कोई पोजीशन नहीं है, बट हो सकता है मैं पोजीशन बनाऊँ, तो जो भी आप डिसीजन लीजिए अपने financial advisor डिस्कस करके ही लीजिएगा, अदरवाइज़ नहीं। एक बार इसको मंथली के चार्ट पर भी देखते हैं। मंथली के चार्ट पर आपको दिखेगा कि ये एक लेवल है जो कि इसके इसने कब छुआ था, ये लेवल इसने छुआ था 2019 में। जो 2019 वाला लेवल था वो क्या था? वो था ऑलमोस्ट 120 125 के आसपास। 125 का जो लेवल था इसने जून 2019 में छुआ था। तो कितने साल हो गए इसको? ऑलमोस्ट दो हज़ार चौबीस चल रहा है, तो पाँच साल पुराना ये Breakout है। पाँच साल पहले इसने ये 125 का लेवल छुआ था, उसके बाद जा अब जाके ये इस तरह का ज़बरदस्त राउंडिंग बॉटम पैटर्न बनाया है। बट इसमें सिर्फ और सिर्फ प्रॉब्लम क्या है कि इसने जो लास्ट के दो मंथ में ये बड़ी बड़ी कैंडल बनाई है, ये थोड़ा सा चिंताजनक है, क्योंकि बहुत तेज़ी से शार्प मोमेंटम आया है। 25-26 परसेंट का मोमेंटम इस, इसमें देखने को मिला है आपको अभी सितंबर मंथ में, और उससे पहले 56 परसेंट का रिटर्न मिला था एक ही कैंडल। मतलब यही अगर छोटी छोटी कैंडल्स बनती, थोड़ा सा आ, आ, ये थोड़ा ऊपर जाता फिर रिट्रेस करता, थोड़ा सा कंसोलिडेट करता, तो ये अच्छे चांस होता है आपको एंट्री करने के लिए। बट अगर आप देखते हैं तो दो महीने में अगस्त मंथ में छप्पन परसेंट का रिटर्न और सितंबर मंथ में पच्चीस परसेंट का रिटर्न, तो ऑलमोस्ट पचपन और अस्सी परसेंट का रिटर्न ऑलरेडी दो महीने में दे चुका है। तो इसलिए थोड़ा सा कॉशियस होने की ज़रूरत है। ये कॉशियस होने के बाद ही इसमें अब आपको इसमें पोजीशन बनानी है और स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ ही पोजीशन बनानी है, ये भी ध्यान रखिएगा। इसमें ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल कूद जाएंगे और बिल्कुल सोचेंगे नहीं कि कौन से लेवल पर आप एंट्री कर रहे हैं। तो ये एक चीज़ आपको इम्पॉर्टेंट ध्यान रखनी है। अब इसमें नेक्स्ट टारगेट क्या देखने को मिलेगा? नेक्स्ट टारगेट अगर आप देखते हैं तो आपको देखने को मिलेगा, ये हम एक बार प्राइस रेंज डालते हैं इस पर, तो ये आपको देखने को मिलेगा, ये मैंने लगाया इसमें, तो ऑलमोस्ट 230 तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। बट 230 से पहले भी हर्डल क्या है? 230 से पहले हर्डल आपको देखने को मिलेगा 200 का, और 200 निकाल देता है तो 230, 200 इसका ऑल टाइम हाई है, ध्यान रखिएगा। तो 230 जब ही जाएगा जब ये ऑल टाइम हाई 200 निकालेगा। 200 निकालने के बाद इसमें काफ़ी अच्छी चाल आएगी और 230 तक की चाल इसमें देखने को मिल सकती है। तो ये टारगेट आपके लिए बड़े क्लियर हैं। और अगर आप मंथली चार्ट पर भी आरएसआई देखते हैं तो 77 का आरएसआई है, तो ये भी बहुत बढ़िया लग रहा है। अभी ओवरबॉट सिचुएशन में नहीं है, तो सिर्फ और सिर्फ वीकली के चार्ट पर ही ओवरबॉट सिचुएशन में है। अगर ये रिट्रेस करता है और नीचे आता है तो आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी दे सकता है, और बिल्कुल स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ इसमें बने रहना है, क्योंकि जिस तरह की ये बड़ी कैंडल्स हैं, ये दो ये दो मंथ की जो बड़ी कैंडल है 80 परसेंट वाला रिटर्न जो दिया है, इसमें अगर आप स्टॉप लॉस भी लगाएंगे तो स्टॉप लॉस आपको जो 110 का भी एक स्टॉप लॉस मिलेगा, क्योंकि इस मंथ की जो कैंडल है इसका लो क्या है, 105, सॉरी 105 इसका लो है। और अगर आप इसमें बने हुए हैं तो बिल्कुल बने रह सकते हैं। और इसमें 105 का स्टॉप लॉस तो बिल्कुल ऐसा स्टॉप लॉस है कि अगर वो निकल गया तो आपका चाहे कितना भी लॉस हो रहा हो एक बार के लिए ज़रूर निकल जाएगा। ये मेरा व्यू है, हालांकि कोई रिकमेंडेशन नहीं है। तो ये Edelweiss Financial Services मेरा व्यू है। और अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्विकली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। वीडियो अगर पसंद आ रही है, कंटेंट अच्छा लग रहा है, कुछ सीखने को मिल रहा है आपको इस चैनल से, तो वीडियोज़ को लाइक ज़रूर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। Will see you in the next video. Thank you so much for watching this video.